दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि AngelOne में जब हम विड्रॉ की रिक्वेस्ट डालते हैं तो वो Partial Approved क्यों दिखाई देता है, उसके पीछे का क्या कारण है और Partial Approved से बचने का क्या तरीका है। सब बातें हम एग्जाम्पल के साथ इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपको ये तो पता ही होगा कि जो विड्रॉएबल बैलेंस होता है केवल उसी अमाउंट को हम Bank में विड्रॉ कर सकते हैं। अगर आपका बैलेंस अनसेटल बैलेंस में है तो टू वर्किंग डे के अंदर आपका अनसेटल बैलेंस सेटल होकर आपके विड्रॉएबल बैलेंस में चला जाएगा। इन तीनों टर्म्स की ज्यादा जानकारी के लिए आप आई बटन में दिया गया वीडियो देख सकते हैं। आप विड्रॉएबल बैलेंस का जितना चाहे उतना अमाउंट विड्रॉ कर सकते हो, या आपको वो अमाउंट डालकर विड्रॉ फंड्स पर क्लिक करना है, या आपको ट्रांजेक्शन हिस्ट्री में जाकर विड्रॉ फंड्स के सेक्शन को ओपन करना है। मैंने दो हजार रुपए Bank में विड्रॉ किए थे, लेकिन यहाँ स्टेटस Partial Approved दिखा रहा है। चलिए सबसे पहले जानते हैं ये Partial Approved क्यों दिखा रहा है। जब हम विड्रॉ की रिक्वेस्ट डाल देते हैं और उसके बाद हम इंट्राडे में कोई ट्रेड ले लेते हैं, उतना बैलेंस अनसेटल बैलेंस में चला जाएगा और बाकी का बचा सेटल बैलेंस आपके बैंक अकाउंट में चौबीस घंटे के अंदर भेज दिया जाएगा। जैसा कि आप यहाँ एसएमएस में देख सकते हैं, दो हजार रुपए की जगह केवल छह सौ पांच रुपए बहत्तर पैसे का ही पे आउट रिलीज हुआ है। बाकी का पेंडिंग अमाउंट होल्ड किया हुआ है। वो अमाउंट भी सेटलमेंट होने के बाद अगले दिन ऑटोमेटिक आपके बैंक अकाउंट में भेज दिया जाएगा, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर एक और सिचुएशन बनती है। अगर आप विड्रॉ की रिक्वेस्ट डालने के बाद डिलीवरी में शेयर्स बाय कर लेते हैं तो बाकी का बचा हुआ फ्री अवेलेबल अमाउंट ही आपके बैंक अकाउंट में भेजा जाएगा। बाकी के अमाउंट की रिक्वेस्ट कैंसिल कर दी जाएगी। दोस्तों, अगर आप Partial Approved की कंडीशन से बचना चाहते हो तो विड्रॉ की रिक्वेस्ट डालने के बाद किसी भी प्रकार की कोई ट्रेड ना ले। ऐसा करने से आपका अमाउंट Partial Approved में दिखाई नहीं देगा, आपका पूरा अमाउंट विड्रॉ के लिए अप्रूव्ड हो जाएगा। I hope आपको वीडियो में दी गई जानकारी हेल्पफुल लगी होगी। ऐसे और वीडियोस के लिए चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। और हाँ दोस्तों, अगर आपको Wealth Pool प्रीमियम Telegram ग्रुप की फ्री एक्सेस चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दिया गया नोटिस रीड कर सकते हो। धन्यवाद।